हलो दोस्तों मेरा नाम है अभी आप देख रहे हैं दिल्ली अंत्यार का सबसे अच्छा कंप्यूटर रिप्रेस अड़ सेंटर सूरेश कंप्यूटर आज हमारे पास यह लिनुव का लापटॉप आया हुआ है इसमें लिनुव आप अगर देखना चाहें तो कहीं भी लिखा ह आपको डिखा nesse पड़ेगा पिसका हुआ है उमारा जो बेस है क्ए आपको अगरा देता हूँ इसका मॉडल है लिनुव Α है उज को अर्डिया पैर कि आइने में आया है कि यह उन करने पे इसका उनन्म कर ने है Because इसका आपको दिखातु हो मैं कैसे आता है इसका इसosa इसका इसा यह ऐसा यह कापी अच्छ tre है वो आता है इसका बोड़ी तूटने कही ज्यादा तर मैक्सिमम इसमें जितने भी लाउट्टॉप है इनमें मैक्सिमम में बोड़ी ही तूटती है मदर बोर्ड में इसक्रीन में इन सब चीजों बहुत ही कम प्रॉब्लम आती है तो अभी मैंने इसको अन किया था जैसा कि आपने देखा था कि इसमें एक आपका इस्क्रीन पे कुछ लाइन लाइन सी आ रही थे मैं इसको दोबारा पर हम करता हूँ जैसा कि आप देख सकते हैं इसे ओन करने पे आप पर बहुत सारे लाइने दिख रही है यह ज्यादा तर पॉब्लम होती है इसक्रीन की या फिर केवल की जो आपने पॉब्लम देखी यह अपमारी इसक्रीन की होती है या फिर केवल की हमारी आप से रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें क्योंकि इस तरह के कंटेंट हम आपके लिए बनाते रहते हैं और अगर आपके लैपटोप में भी इस तरह का कोई प्रोग्लम आ रहा है तो आ हमारा की ख़ी वा जाता है कोः आपके केबल कर फार तो मैं इसका जो केबल हमारी मौनेक्ट करके देखें गे रहनी मैंस का वेए यह जो केबल है वो दुम आप केर सादी क कर लेंगए कृ ड्रीव अ आधा जाई किबोर खाल बेटताइए इसका तरह स को ऑल के देखे ज ettrion कि एपके आफ दिस्कार में ऊपन करना है तो इसक्रीन तो हमें यह से मिल जा थे लेकिन अमारा जो इसमें बैटरी है वह इंटर्नाल बैटरी है जो कि यहां पर लगी हुई है और यह कनेक्टेट है तो बैटरी अटाने के लिए हमें यह इतना सारा कुछ खोलना पड़ा और यहां इसका स्क्रेंड कोनेक्ट आपकाम कर सकते हैं, क्याया से अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइब करें कि यह मारे स्क्रीन बाहर आगया यह हमारे स्क्रीन यहां पर कनेक्टेड है केबल के साथ तो हम इसके ऊपर एक टेप लगा है वह पहले तो टेप निकालेंगे और आप देख सकते हैं कि हमारा जहीं जे सरी अभी इसका टूटा हुआ है और इसके बाद यहां से हम इसका जो कनेक्टेर है वो अलग करेंगे यह हमारा केबल से डिस्पली अलग हो गया तो हम डिस्पली को अलग निकाल सकते हैं करेंगे और हमारा दूसरा साइड यह है मदर बोड पे यहां पर कनेक्टेट है इसका जो डिस्पली का केबल है तो हम इसको दोनों साइड से आई-पी से साफ करेंगे और उसके बाद केबल को फिर से लगाएंगे तो यह मारा आई-पी है जो कि हम टूब ब्रस को लेकर इस केबव को भी हेमें साफ करना पड़ेगा नाचाहट तो साइड से हमारा जो बिदर बोर्ड पर कनेक्टेड़ होता है दूसरी साहिड हमारा जो स्क्वीन पर कनेक्टेड़ होता है तो केबवव को भी हम दोनों साइड सी साफ करेंगे więc I być कि इसको थोड़ा देर के लिए शोड़ देंगे ताकि जो भी हमने आइपी डाला है वो सुख जाए वैसे इसमें कुछ होता नहीं है फिर भी है पेट्रोल की टाइप का ही होता है कि थोड़े ज़र हम छोड़ देंगे तो यह अपने आप ही पूड़ जाएगा हमारा जो आइपीधा लिक्विड वह अभी तक अब सूख चुका है तब मैं इसको फिर से रिकनेक्ट करता हूं यह मैंने केबल को मदर बोर्ट की साइड में अटेश कर जया है अब मैं डिस्पले की साइड में जब केबल लगेगा उसको अटेश करता हूं अब यह अब हमारा टैस हो गया टेप कुन भी से लगा देंगे ताकि हमारी केबल अपने जीए से रटे ना अब उसके बाद इसको वह से टेश्ट कर लेंगे बिन पैट किया हूए अब हमने केबल लगा दिया और आप देख सकते हैं कि हमारा जो प्रॉब्लम पहले था अब भी वही प्रॉब्लम आ रहा है तो आप इसक्रीन चेंज करके देखेंगे और फिर देखते हैं कि क्या आता है इसको बंद करते हैं और फिर से देखते हैं स्क्रीन चेंज करके देखता हूं तो यह हमारी स्क्रीन कनेक्ट हो गई और इसको इसको भी पैट नी करेंगे बाहरे टेस्ट कर लेंगे तो इसक्रीन चेंज करने के बाद आप देख सकते हैं कि यह हमारा डिस्प्लेय जो है वो आया था और यह रिस्टार्ट हो आए मसीम फिर से तो रिस्टार्ट होने के बाद अब फिर से यह डिस्प्लेय आएगा तो आप देखते रही है दिखाता हूं कि इसक्रीन चेंज करने के बाद हमारी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो चुकी है और में इसमें बदर गोट से नहीं प्रॉब्लम है और नहीं हमारी के बलते प्रॉब्लम है इसमें हमारे स्क्रीन के प्रॉब्लम है इस्क्रीन चेंज करने से यह problem solve हो जाएगी अभी आप देख सकते हैं कि वारा display फिर से आ गया है और यह हमारा लिफावा आ गया है तो इसमें वारा screen चेंज करने से यह problem solve हो चुपा है